हेलो बच्चों, let's read this question. The question says which one of the following blood vessel in mammals contains maximum amount of urea? यानी maximum amount of urea जो है कौन से ब्लड वेसल में हमें मिलेगा? सो, यहाँ पे अगर देखें हेपेटिक पोर्टल वेन गिवन है। पोर्टल हेपेटिक पोर्टल वेन क्या होता है बेसिकली? देखो कंसिडर करो कि दिस इज योर इंटेस्टाइन, ठीक है, छोटा सा पार्ट बना रहे हैं, ये इंटेस्टाइन है। इंटेस्टाइन से क्या होता है, ब्लड के अंदर, इंटेस्टाइन से ब्लड के अंदर जो भी एब्जॉर्प्शन हुआ है वो जाएगा लिवर के अंदर, ठीक है, लिवर में जाएगा, ये लिवर में चला गया, ठीक है। अब लिवर से ये लिवर में गया एंड लिवर से जाता है हार्ट में, लिवर से जाता है हार्ट में, ठीक है। So this is called as hepatic portal vein, ठीक है। सो, इसके अंदर सबसे ज़्यादा urea प्रेजेंट नहीं होता है, इसके अंदर सबसे ज़्यादा urea प्रेजेंट नहीं होगा क्योंकि urea का फॉर्मेशन कहाँ हो रहा है, लिवर के अंदर हो रहा है, ठीक है। urea का फॉर्मेशन जो है वो लिवर के अंदर हो रहा है। जो भी मेटाबॉलिक हमारा वेस्ट बन रहा है, अमोनिया जो है अगेन urea में कहाँ कन्वर्ट होता है, लिवर के अंदर। तो लिवर से urea निकलेगा, तो लिवर से जो वेन निकलती है, लिवर से जो वेन निकलती है उसको हम कहते हैं हेपेटिक वेन। तो कंसिडर कर लो कि this is hepatic vein, hepatic vein. तो इसके अंदर urea का कंटेंट सबसे ज़्यादा होगा क्योंकि urea का फॉर्मेशन ही लिवर में हो रहा है, ठीक है। सो हेपेटिक वेन करेक्ट चला जाएगा। आओटा तो हार्ट से निकल रही है and it is a artery, artery है एक टाइप की, तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा। रीनल वेन में भी जो है urea का जो अमाउंट है वो सबसे ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है, रीनल वेन में भी नहीं होता है, ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा। देखो क्या होता है, यहाँ से हार्ट में गया, यहाँ से हार्ट में गया, देन आओटा के थ्रू ये रीनल आर्टरी में जाता है, आओटा के थ्रू ये रीनल आर्टरी में जाता है, आर्टरी से जाता है एफरेंट आर्टरियोल में, एफरेंट आर्टरियोल के अंदर, एफरेंट आर्टरियोल से होता हुआ ये जाएगा वोमेन्स कैप्सूल में, वोमेन्स कैप्सूल में, ठीक है। तो रीनल वेन के अंदर जो है urea सबसे ज़्यादा नहीं होगा। सो इस तरीके से आगे पूरा देन रीनल ट्यूब्यूल के अंदर जाता है, वहाँ पे फिल्ट्रेशन होता है, रीनल ट्यूब्यूल के अंदर जाता है, वहाँ फिल्ट्रेशन होता है, ठीक है। तो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा। हमारा जो करेक्ट आंसर है that will be option B. इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको इलेवेंथ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 205 पे मिलेगी। आई होप कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।